श्योपुर जिले के नेशनल पार्क कूनो सेंचुरी में अब चीतों का कुनबा और बढ़ने जा रहा है। जल्द ही कूनो सेंचुरी को अब साउथ अफ्रीका से 12 चीते और मिलने जा रहे हैं, जिनको जल्द ही भारत की धरती पर दौड़ता हुआ देखा जाएगा। वन विभाग के अधिकारियों की माने तो चीतों के आने की सभी तैयारियां पूर्ण कर ली गई है और आने वाले 12 चीतों के लिए 8 और बाड़े बनाए गए हैं। देखिए खास रिपोर्ट। नेशनल पार्क में आने वाले पर्यटकों के लिए पार्क में गाइड और भाषा ट्रांसलेटर्स की व्यवस्था की गई है, जो पर्यटकों के लिए सहायक बनेंगे।
वर्तमान में आठ चीते हम लोगों के पास में हैं और लगभग बारह चीते का साउथ अफ्रीका से आना तय हुआ है। इस संबंध में भारत सरकार और दक्षिण अफ्रीका की सरकार के बीच में एमओयू भी लगभग अंतिम चरण में है। मुझे उम्मीद है कि बहुत जल्द ही चीतों का आगमन कूनो में होगा।
कुल मिलाकर देखा जाए तो श्योपुर जिले के नेशनल पार्क कूनो सेंचुरी में अब चीतों का कुनबा और बढ़ने जा रहा है। जल्द ही कूनो सेंचुरी को अब साउथ अफ्रीका से 12 चीते और मिलने जा रहे हैं, जिनको जल्द ही भारत की धरती पर दौड़ता हुआ देखा जाएगा। वन विभाग के अधिकारियों की माने तो चीतों के आने की सभी तैयारियां पूर्ण कर ली गई है और आने वाले 12 चीतों के लिए 8 और बाड़े बनाए गए हैं।
हम मौजूद है श्योपुर कूनो नेशनल पार्क में। श्योपुर कूनो नेशनल पार्क से आपके लिए एक रिपोर्ट लेकर आए हैं, जिसमें आपको बता दें कि श्योपुर में कूनो नेशनल पार्क में चीतों का कुनबा और बढ़ने जा रहा है। साउथ अफ्रीका से आने वाले बारह चीते जो आने हैं, उनकी तैयारियां पूर्ण हो चुकी है। जल्द ही जनवरी माह या फरवरी तक साउथ अफ्रीका से बारह चीते और श्योपुर कूनो नेशनल पार्क में आने जा रहे हैं। आपको बता दें, जो नामीबिया से चीते लाए गए थे वो स्वस्थ हैं, तंदुरुस्त है और उनको अगले महीने 2023 जो नई साल आ रही है उसमें बड़े बाड़ों में छोड़ दिया जाएगा और जनता के दीदार के लिए भी कूनो नेशनल पार्क चालू कर दिया जाएगा। कूनो नेशनल पार्क से मैं परम जाट, MP News TV के लिए श्योपुर।